हेलो एवरीवन फ्रेंड्स, आपके अपने इस यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। shivaji university kolhapur सभी स्टूडेंट्स का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। फ्रेंड्स, अब आप हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। सभी शिवाजी यूनिवर्सिटी के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही अच्छी और गुड न्यूज़ है, क्योंकि आप सिर्फ दो मिनट में आपका हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको सिर्फ दो मिनट में ही हॉल टिकट डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ। वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और शिवाजी यूनिवर्सिटी के बारे में आपके मन में कोई भी डाउट्स है तो वीडियो के नीचे जो कमेंट बॉक्स दिया गया है उसमें आप ज़रूर लिख सकते हैं, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। और फ्रेंड्स, आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि शिवाजी यूनिवर्सिटी के बारे में लेटेस्ट जानकारी आपको फ्री में मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, चलिए सीखते हैं शिवाजी यूनिवर्सिटी का हॉल टिकट कैसे डाउनलोड करना है। हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए आपको मोबाइल से ही क्रोम ब्राउज़र पर जाना है। क्रोम ब्राउज़र पर जाने के बाद यहाँ पर शिवाजी यूनिवर्सिटी ऐसा सर्च करना है। शिवाजी यूनिवर्सिटी सर्च करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पर ही शिवाजी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट है। इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं शिवाजी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शिवाजी यूनिवर्सिटी की ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने खुल गई है। तो आपको मेनू ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर ही स्टूडेंट्स गलती करते हैं, नीचे स्क्रॉल करते हैं। नीचे स्क्रॉल करना नहीं है, मेनू ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट्स का सेक्शन है। स्टूडेंट सेक्शन पर आपको क्लिक करना है। स्टूडेंट सेक्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे आपके सामने एग्जामिनेशन सेक्शन है। एग्जामिनेशन सेक्शंस पर आपको क्लिक करना है। एग्जामिनेशन सेक्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं हॉल टिकट का ऑप्शन आया है। हॉल टिकट पर आपको क्लिक करना होगा। हॉल टिकट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं हॉल टिकट के लिए आपकी वेबसाइट जस्ट सेकंड में ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी वेबसाइट ओपन हो रही है, हुई है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको चेक करना है हॉल टिकट का ऑप्शन कहाँ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हॉल टिकट का ऑप्शन मिल गया है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है हॉल टिकट पर। तो मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद जस्ट सेकंड में वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपकी वेबसाइट ओपन हुई है तो आपको नीचे स्क्रॉल करना होगा। नीचे स्क्रॉल करना है और चेक करना है आप हॉल टिकट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कौन-कौन से हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर registration for regular fresh student, रेगुलर फ्रेश स्टूडेंट्स का रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं और हॉल टिकट डाउनलोड करने के लिए आपके पास पी आर एन नंबर होने चाहिए और आप ऑप्शन वन में या ऑप्शन टू में जाकर भी हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। मैं आपको दिखाने भी वाला हूँ हॉल टिकट कैसे डाउनलोड करना है और आप नीचे देख सकते हैं फ्रेश और डिस्टेंस एजुकेशन का भी एग्ज़ाम फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और आप हॉल टिकट भी डाउनलोड कर सकते हैं। आप नीचे भी देख सकते हैं और आपको हॉल टिकट कैसे डाउनलोड करना है ये अब आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर क्लिक करना है ऑप्शन वन और टू में कि कहीं पर भी आप क्लिक कर सकते हैं। तो मैं ऑप्शन वन पर क्लिक करता हूँ। ऑप्शन वन पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं type a P R N and press enter. आपको क्या करना है, आपका पी आर एन नंबर यहाँ पर टाइप करना है और एंटर करना है और आपका हॉल टिकट डाउनलोड हो जाएगा। उसे आपको सेव करना है और प्रिंट करना है। तो फ्रेंड्स, मेरे पास पी आर एन नंबर नहीं है, पी आर एन नंबर होता तो मैं दिखाता। तो फ्रेंड्स, यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को फ्री में सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।